नाम के निश्रा जी जी है पंडी जी लग रही हैं कि अभी और स्तीफे भी हो सकते हैं सूत्रों से ऐसा पता चला है कि ऐसे कुल 13 विधार की लिस्ट है जो बीजेपी छोड़ सकते हैं सौमी प्रसाद मौर्य तो 14 तारीख को धमाका करने की बात कह चुके हैं यूनेक्स टन्राइज इंडिया ओपन में कोरोना का बम फूटा है किदाबी श्रीकान समी साथ खिलारियों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है ये टूर्नमेंट 11 जनवरी को शुरू हुआ था और 16 जनवरी तक चलेगा जो खिलारी पॉजिटिव पाए गए वो किदाबी, श्रीकान्त, अश्विनी, पुरप्पा, रितिका, राखुल, ठाके ट्रीसा जॉली, मिथन, मंजुनाथी, सिंब्रन, अमन सिंग्धी और खुशे रूपता है ये सभी खिलारी तूर्नमेंट से बाहर हो गए है बैमेंटरन वोर्ल फेडरेशन ने पुष्टिक की है कि कोरोना वारस से संखिलित होने के बाद साथ खिलारी ने इलिया ओपन 2022 से बाहर हो गए राश्वराजधानी में कोविड-19 के बढ़ते मामलों की बीच एक खबर आई कोविड-पॉस्टिक पाए गए खिलार्यों की विरोधियों को पहले दौर में वाक ओवर मिलेगा और वो सीधे टूर्नमेंट के दूसरे दौर में पहुँचेंगे बीरभ उएस ने एक बयार मिज़ की जानकारी दी है उत्रप्रदेश में चुनावे बिगुल बग चुका है साथ उचरण में उत्रप्रदेश में चुनावे होने हैं तमाम पार्चियों अपनी चुनावी तयारियों में जुटी हुई है जिस तरह से कोरोना भी अपने पैर पसाद चुका है ऐसे में प्रत्याश्री और जन्ता के बीच कोड़ी चनौती बनी हुई है कैसे जन्ता कोरोना से जंग जीत कर अपने प्रत्याश्री को विधायक चुनेगी क्या किसको मिलेगी यूपी की बाग डौर इसी को जानने के लिए हमाई निजवर इंडिया की टीम पहुंची सरधना विधान सभामी और खास बातचीत की हमारे समादाता फ्रिहान आलम ने बीच्पी के सरधना पत्याश्री संचीव धामासिप सुनिए क्या कहना है उनका परदेश में चुनावी विभी बच्चुका है तमाम राजनेदिक पाट्या चुनावी के मैदान में उत्री हुई है और परचार कर रहा है इसी पर जादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ में मौझूद है वक्त सरधना विधान सभा से संजीव धामा जो बस्पा के प्रतियासी है आपको पता दो कि सरधना विधान सभा में अभी किसी भी पार्टी का टिकेट फाइनल हुई हुई है अलाकि संजीव धामा पहले आप कि circumstance के मिजब जाने है था बस्पा का जण्डा तो हमेसा विकास का जण्डा रहा है बस्पा का जण्डा कि से न दोनों पार्टी के तरह कुछा थी तरह कभी हिंदों मुस्लिम पहला नहीं इन लोगों के पास तो कोई और मुद्धा ही नहीं बहान जी कितनी बार भी मुख्यमंतरी बनी है विकास की कंगा वही है आपके सामने है किसानों के लिए हुआ हो रोजगार के अवसर हो हर चीज में वहेंजी अवल आई है पिछली पांस साल से हम देखें कि बसपा जो विपक्स कभी भी हुंगा में नहीं है कोई धर्ना पर्दसन या किसी भी तरह कोई आवाज नहीं लेकिन एकदम चुनाओं आ गया और चुनाओं में फिर किस तरह किसे आप कठनाईों के सामना करना पड़ रहा हो नहीं कोई कठन यहां हम लोग मीडिया के माध्यम से चुनाव नहीं लड़ते हैं हम आप बताएं जिला पंचायद में इस मेरड जिले में किस पार्टी के सबसे ज़्यादा जिला पंचायद सदस्य जीते थे मैं आप से पुछना चाहता हूँ जीते थे बसपा कमजोर कहा है बीएसपी के स सब्सक्राइब करोना भी एक तरफ है और दूसरी तरफ जो चुनाव वायों ने रोक लगा दिया कि कोई भी बड़ी रेली नहीं होगी कोई रोड सो नहीं होगा तो इस तरीके किस तरीके से आप जंता के बीच में जा रहे हैं कैसे अपनी बात पुछा रहे हैं बहुत कठ जिए के जनम दिन के लिए आपने पहले तारीक तक रोग लगा दी अरे जनता सब समझती है इसका मुळ तोड़ जva azvaब देंगे करारा जवाब दे और रही बात करोना की करोनासब के लिए हमारे लिए भी हम भी कहरें कि करोनासब बचके रहना बचके भी रह रहें जो गाइड लाइन होगी चुनाव आए हो कि हम भी उसके हिसाब से काम करेंगे मगर मेरा सब आप लोगों से भी यही कहना है कि अगर आप लोग तीनों चारों पार्टे जो भी चुनाव लड़ रही है उनके सब परतियासे को देखें को उनको नियम तोड़ रहे हैं जो नियम बनाए हैं वो सबसे ज़्यादा सत्ता पक्सी तोड़ेगा आप देखते रहना इस पार वैसे गोशनाए क्या है जो बस्पा की जो मैन गोशनाए है किन मुद्धो पर बस्पा इसे बारत क्यों आप मैदन बोड़ देखिए नहीं दिया उन्हें कहने की आउशकता नहीं है वैन जी का काम ही कौन सा उध्योग पती ये चाहता है कि वस्पा की सरकार बन जाए क्योंकि वैन जी गरीबों की सरकार है गरीबों के बारे में सोचती है 24 गंटे उनका इसी पर बीटा पस्ची मुत्रप्रदेश से जाट मुस्लिम बहुट मागना जाता है और इस बार किसान अंदोलन के बाद में जो जाट लोकतल से जुड़ा है उसने कहीं ने कहीं परिसानी ने कि आपसे छिटकता नजर आ रहा है गलत ऐसा कुछ नहीं है मैं खुछ जाट विरादरी से हूँ और मैं अपने समाज के बीच में जा रहा हूँ मुझे भाठपूर समर्थन मिल रहा है लोग वहन जी की सरकार को याद करने है मैं आप से भी कहता हूँ आपको खुली चिनोती दे रहा हूँ कि आप जाएं जाटो के वीच में और मुझे दिल पर हाथ रखके पूछे कि पिछली तीन सरकार ये चली गई किसकी सरकार अच्छी थी तो एक ही बात आए कि सरकार तो वहन जी की अच्छी थी उसी के आधार पर हमें वोट मिलेंगे आप देखते रहें जिस तरीके से गोष्णाए कि तीन सो यूनिट बिजली देंगे कहीं ने कहीं वो सभी पार्टियों पर भारी नजर आ रहे है इन दोजार बारे से सतरे तक इनकी सरकार रही तब ये गोष्णाए कहां गई थी आज ये फरजी गोष्णाए करके तीन सो यूनिट बिजली देंगे आज मतलब आप लोगों को क्या क्या दिखाना चाहते लालस देना चाहते है दें आप सरकार में थे दिया नहीं आपने आज गोष्णाए कर रहे हैं अगर बिजली की बात करें तो यह हो गया दितना आज जी ने भी आप यह बात मुझसे पूछ रहे हैं आप खुद उनसे एक आज बार यह भी पूछना चाहिए कि जब आप 12 पे किसान की 12 पे मीटर लगा सकते हैं आप रेट कम करने की बात कर रहे हैं अरे चुनाव आया तो किसान आंदोलन के किसान बिल भी वापस बिजली भी पूरे पांस साल सोती गंज की बात कर रहे हैं पांस साल साब सोती गंज में गाडिया कटवारे थे इसका मतलम हम माल पिया जा रहा था यह दे हमारे साथ में बस्पा के सरदाना परतियासी संजीव धहमा आये जानते हैं परतियासी के विद्धान सभव में की तरीके से वह देखते हैं कि बड़ती लहर को देखते हुए बड़ी बड़ी दे लिया रोड़ शो सभी पर पाबंदी लगा दिये ऐसे में अब जन्ता में चुनोती है की सब्सक्राइब में करोना पर जीतना है और अपने पर करेंगे हम अगली विधानसपा में जाने कि लोगों कि जाए कि उनका मोड क्या है इस बार विधानसपा चुनाओं में रेहान अलब न्यूजवल इंडिया देश में जालनेवा कोरुना वारिस महमारी की रफ्तार बेकाबू हो रही है साथ ही कोरुना की सबसे खतरनाक वेरिय कि ओमिक्रोन वेरियंट के 5,000 से जादा मामने सामने आ जोके हैं देश में धैनेक पोलस्तिविटी रेट अब 13.11 प्रतीशत है वहीं बड़ी बात यह कि देश में आज कल से 52,000 से जादा मामने सामने आए हैं कल कोरुना के 1,94,000 से जादा मामने सामने आये थे कि 86,000 हो गई हैं आंकलों के मिताबए कर 84,825 लोग ठीक हुए जिसके बाद अभी तक 3,47,15,000 से जादा लोग संप्रमन मुक्त हो चुके हैं मुरादरबाद के थाना सिविलाइन इलाके के पोश कॉलिनी में उस समय हरकांप मत गया जब दो बाइक सवारों ने अपनी दुकान बंद कर रहे वेपारी की गोली मार कर हत्या कर दी वही सुच्णा मिले ही मौके पर पहुंची पुलिस रहे मितक के शब को कबजे में लेकर पोस्मार्टरम के लिए भीज दिया है वही मितक के पिता की तहरीर के आधार पर पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज करते हुए मामले की जाच शुरू कर दी है देखे थाना चेत्र सिविल लाइन में कुशांग गुपता जिनकी ये स्पूर्ट्स की दुकान है दुकान बंद करके निकल रहे थे एक लड़का बाहर की तरफ से आया है उसने बुली मार दी है जिनका ऑस्पिटल ले जाते हुए उनकी मिर्थिव हो गई है परिजनों से पूरी जानकारी की जा रही है उनके द्वारा जो तहरीर दिया जा रहा है उसके आधार पर मुकदमा पंजिक्रित ठाना पर कराया जा रहा है हम सभी लोगों के द्वारा घटनास्थल का निरिक्शन कर लिया गया है एक पुरानी बिवाद जो है इनके किरायदार के साथ संग्यान में आया है हमारी एसोजी की टीम सर्विलांस की टीम इस काम पर लगी के पुरी चानवीन कर रहे हैं और जो भी तत्थे प्रकास में आएंके उसके आधार पर आगे की करवाई की जाए कि रागनीतिक के नेता से भी कोई विवाद का मामला बताया है यह अभी जो प्रेलिम्नरी विवाद बताया है वो किरायदार जो इनके ऊपर एक रिस्ट्रॉएंट थी उसके बिवाद के कान पिछले एक देर महिने पहले बिवाद कुआ था वडिवार जन उसके सब्सक्राइब कर रहे हैं यह हुए थी हम दुकान पर खड़ हुए थे एक दोगी दाहात में तो दोगी को अंदर वैटाले थे तो दो जिन आये थे सूपर वाइक थी तो पीछे साइब बैया कान पो को लिए मार के बाग रहे थे एक खड़ा हुए तो यहां का नाम क्या है कुसां कुटका और यहां रुके छोटे से ब्रेक के लिए जल्ला उटेंगे मानियमेन का गांधिजी मानियमेन का गांधिजी आपने कहा कि तुम्हारे पिता क्या चपरासी थे तो सुनियेगा सांसर जी हमारे देश के प्रदान मंतरी भी चाय बीचते थे हम उठाते हैं आपके मुद्दे महुल गरम है, मुद्धा भी गरम है को पजा के पूछिए इन से कि क्या वादे कर रहो, नहीं कर रहो तो रिजाइन करोगे अपना जोश और वोट बचा के रखियेगा अपने जाम पर करेंगे भारत मातकी हम लेते हैं सीधा, सरकारों से जवाब हम है, यूवर्ट इंडिया नया सवेरा, नया सपर, नया है आगाज एक नई सुभा, एक नई शुर्वा चाय के चुस्किया गुड मॉर्णिंग इंडिया के साथ बाई पम्मी, बाई पापा इसे अची शुर्वाद क्या बला हो सकती है नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूजोल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल जियागी और आप देखरें हमारा खास कारेकम गुड मॉर्निंग इंडिया दिन भर के लिए रहिए फुल अपडेट दिन भर के बड़े डेवलप्मेंट्स दिन भर की पॉसिटिव ख़परें मंडे तो सेटेडे सुभा आट बजो देखे गुड मॉर्निंग इडिया पारुल जियागी के साथ और काजल नाराई के साथ मेरे भारत में लोगों को बर्गलाना इतना आम क्यूं हो गया है? तो ऐसे में जब सच और जूट के बीच फर्क करना हो जाए मुश्किल तब भारत एट नाइन में हम बात करेंगे उस परत दरपरत की जहां से सच बेनकाब होगा आज के दौर में सच बोलना मुश्किल हो सकता है लेकिन इमानदार लव्ज अपने रास्ते ढून लेते हैं अगर हमारे सवाल समाज में कुछ अच्छा बदलाव ला सकते हैं तो हम जूट की दिवारों के पीछे खड़े नहीं रह सकते तो सोमबाब से शुक्रुआर तर मुलाकात होगी आख से न्यूज़ वर्ड इंडिया के स्पेशल न्यूज ब्राटकास भारत एट 9 पर देखिए भारत एट 9 कावेंद चोहान के साथ सिथ न्यूज़ वर्ड इंडिया पर ब्रेक के बाद इबाफिर आप सभी का सवागत है रुक कर देंगी खबरों का संभल के दिव्यां मुहम्मद कासिम को बीजेपी सपा बसपा कौमरसाधी राजनेतिक दल कोई माईनी नहीं रखते। रधान सपा चुनाम में इस दिव्यां ने दिव्यांगों के बल पर खुद के सीम बनने के दावा किया है। यही नहीं उन्होंने सभी 430 सीटों पर दिव सबसे पहले सर्वित कल्याम और संगरन तो उसी बैलन तल्य हम एलक्षन लड़ेंगे जैसे हमने तीन दिसम्मर का विकलांग दिवस हमारा होता है तो हमने कहा था या तो सरकार एक देश एक पेंशन पांच हजार रूपे कर रहे अन्यत हम एलक्षन लड़ेंगे तो हमने 430 कि इन पर 83 उतारे हैं और हमने अपना घोषड़ापत्र जारी किया है उसके 22 विंदू है जैसे दिव्यांग जैसे दिव्यांगों को पैंशन एक हजार रूपे कर दी गई है तो 5000 रूपे होनी चाहिए दिव्यांगों के लिए सिलेंडर फ्री होना चाहिए लाइट फ्री ह नजली होती है तुह को सरकार हमारी महना है करे और हम 2022 में अपनी सरकार बना रहे हैं और पूर बहुम्मत सरकार बनाails लड़ने जा रहे हैं और हमारे किसान योबा है सबके वलबूद्रे के नाम के नाम एलेक्शन लड़नेंगे दुनाल गाउं, भक्रा, जोकारी, विलोली आदी गाउं में जन संपरकर जमर्थन जुटाया तो वहीं दूसरे दिन उलोने भालसी, हिटानू, तुखार, नाला घर, माजयासारी, जडिदूम का अदाला, दूंगी, सिगुणी और पैनी भवान में जन संपरकर 14 फरवरी को ह वने वाले विधानसवाचनाव के लिए समर्थन जुटाया है, पॉरी में सरकारी शराब की दुकान पर बिना रेट लिस्ट के शराब बेशना, ओवर रेट शराब बेशना आम बात है, जाद तर सरकारी शराब की दुकानों पर रेट लिस्ट देखने को नहीं मिलती, और ग्रहकों से मनमाने दाम वसूले जाते हैं, दिकास खर्ण कज्ये खाल के अंतर गर्दगाविन श्रेतर में खुली हुई सरकारी शराब की दुकान, बिलखेत इसका जीता जाकता उधारन है, इस दुकान बांग हाठ पुल के पास है, जहां खुले आम ग्रहकों से मर्पी से ज़्यादा दाम वसूले जा रहे हैं, हाला कि पाड़ी में एक मात्र सरकारी शुराप की दुकार नहीं है, जहां पर ओवर रेटिंग की जा रही है, फिर भी आपकारी विभाग, खुमकर्ण के नींद सुया हुआ है जहां दारू ओवर रेटिंग की जा रहे हैं, जहां आपका रिवाला को संग्यान में लिना चीज़ बात को यहां आप गरामें लुफ बहुत प्रेसान हो रखें चीज़ को लेके आने वाले विधान सबर चनावों को देखती वे, पुलिस अधिक्षक चमुली श्वेता चौबे की नतित में पुलिस सर्दिसानिक बल के जवालों ने चमुली के जिला मुख्याले गोपेश्वर में 244 के पालन और शांती विवस्था बनाय रखने को लेकर सशेच्ट फ्लैग मार्श में काला और शांती विवस्था बनाय रखने की अपील की है चुनाओ के दिश्टिकर जो है पूरे जन्पत छेत्र में जो हमारे अंतर जन्पतिया बारियर हैं साथ अंतर जन्पतिया बारियर ऑपरेशनल कर लागाताब जो है उसमें 24 गंट के ड्यूटी चेकिन की कारवाई की जा रही है और मुख्यका सभी कोर्स को प्रीव कर दिया गया है अवैद शराब या असला या इस तरह की कोई भी अवांचिप या वस्थूपा का ट्रांस्पोर्टेशन होता है तो उसमें अभी होग पंजिद्रेट करके कारवाई करें उत्राखन की राजधानी देहरादून के बस अड़े पर प्रशाषन के तरफ से जारी नई गाइडलाइन इसको मद्दे रप्रशाषन की ववस्ता बाहर गई है लेकिन बस अड़े पर मौझूदा लोगों ने प्रशाषन की इस ववस्ता पर ही सबाल उठा दिये सौफ प्रशीत बशों में से केवल दस प्रतिशत बसे ही बस अड़े तक यावत्री ना रही है और उन्हीं की सिर्फ जाच हो रही है बाकी यावत्री बस अड़े से पहले ही उतर जाते हैं चले और मैं आपको यहां की तस्वीरे दिखाने के लिए लाई हूँ क्योंकि उत्रखण में लगातार बढ़ते केसिस को मद्ने नजारक प्रशासन और भी जादा सक्त हो चुका है कोविट केसिस लगातार बढ़ रहे है मिरतिकों की संख्या लगातार बढ़ रही है इसको मद् प्रशासन द्वारा की आधिश जारी कर दिये गए तो यहां पर और भी जादा तीजी रफ्तार से अब जो भी बस से यहां से उतरते हैं यातरी जो भारी राज्यों से आ रहे हैं या फिर उत्राखण के अन्य अन्य राज्यों से जो भी यहां पर आ रहे हैं उनका सब कोव जो है यहांपर तो तब लोगों से बाचीत करेंगे और जानेंगे कि किस तरीके का यहाँ पर कुविड प्रक्रिया अभी जारी है तो अब यहाँ पर जो मौझूद है बस सान पर जो लोग लगभग रोज का जो देखते रहते दिन चरिया किस तरीके से चल रही है उनसे हम बातीत करेंगे और भी लोगों से जानेदा करेंगे कि यहां पर किस तरीकी की प्रकृरिया चल रहे हैं तो मैं चाहूंगी कि किस तरीकी सेदिया पर कोड़के को लेकर अभी सरकार द्वारा महींगे चाहूंगी कि लगतार बढ़ रहे को ना के के से उसके बाद यात्री यहां पर उतर रहे हैं तो किस दोने के बाद ही उनको जाने दिया जा रहा है और कि जो कर रही है बढ़े कर रही है और जो भी आग के खोगा देखो आज कल इतनी पेशन इतनी महामारी तीजरी लहर के आई और सरकार नहार जो निलने लिया जल्दी अच्छा लिया है कि आज यहां पर चेकिंग के दौरान कितने केसे आज आज केसी हैं सक्किया किया गया है उनको हम कोरेंटीन कर दे गया और उनके दोनों और अफसन थे आप दोन होस्पिटल में जाना चाहेंगे या हम क्या नहीं तो उनने अपने घर से परस्टनल वान मंगाई और वो अपने घर में जाका हम क्यांटीन यहीं मैं आप सागाँ जाए कि इतने बढ़ते केसे को लेकर आपकी चेहरे पर मास्क नहीं है और यहां पर ही कोविड टेस्टिंग की जा रही है तो हम तो फिर हमार को मास्क की क्या जुरत तो और लोगों से जानते हैं कि किस तरीकी की प्रसिरिया है आपर चल रही है को लोगों मैंनेजमेंट कर रहे हैं उनसे भी बातचीत करेंगे पर उससे पहले स्वीर दिखाना चाहूंगी कि यहां पर जितनी भी सारी बसेज हैं वो यहां के रास्ते से आती हैं और उधर के रास्ते से जाती हैं यहां से जब उतरती हैं तो यहां के सारी यात्रियों को एक एक करकर यहां पर Corona की टेस्टिंग के लिए लाया जा रहा है आटी पीसर के लिए और मैं आपसे जानना चाहूंगे कि किस तरीके से आप मतलब अभी यातरी हैं आप नहीं यातरी नहीं है मैं अपनी मम्मी को लेने आए वा अच्छा तो आप लेने आया है तो यहां पर आपने देखा और कि एस बीटी पर लगाताँ को रोना की टेस्टींग चल लुए तो कहीं न गया है कि यह आता हुआ है और लोगों से जानेगे कि कि Михांथी, ख IAC, और लगाताव आप असे यहां पर उतर रही हैं इह संप आई預क ब operate करते हैं कि वो दो होटा, प्रोना को लेकर यहां पर टेस्टिंग जा रही है उसको लेकर आप क्या कहेंगे तो और आप से जानेंगे कि यह स्थरी किसी आप पर जो कोरोना टेस्टिंग लग रही है बड़े बड़े जो आंकडे है लगातार उत्राखंड में आरे इसको लेकर आप क्या कहेंगे तो तेस्टिंग चल रही है लगो बता रहा है कि पैटिछे सिस्टेम आ चुके हैं और पोजेटिव बता रहे हैं उनको तो चलता ही चला रहा है विमारी बजाए गड़ने के और बढ़ ली है आपको क्या लगता है कि अब जो तीसरी लहर आ रही है उसके लिए सरकार कितने किस हद तक तैयार है कुछ नहीं लापरवाई है सरकार की सरस्ट लापरवाई है क्योंकि जहां चेकिंग होनी चाहिए दिवान होनी रही है बोटर सारे कोन लगके है अब यहां बस अड़े में बस अड़े में जो पांच किलो मेटर से बैठके आ रहा है और जो सो किलो मेटर करके आ रहा है 110 किलो मेटर का उसकी कोई टेस्टिंग नहीं है तो सबकी हो एक दौर से कंपल सरी हो अभिन कुद तेस्ट की नहीं है ूऊ है और एल्यों भारे पासे खाली हो रही है उनको त्थारी पसे अंदरा में यह उनकी टैस्टिंग अगर को करोना है कि यहां पर पॉजिटिव निकला जा रहा है उसको अपने घर की बेजा जा रहा है तो मैं तो निमानता है अगर इन्हें कानी औुट और यह उस्पिटल की कि यह उप्छन दे रहे हैं एक दून спिटल मेरे घर को अब यह दिखने तो दो advisor तो जैसे कि आपने लोगों से बातचीत की लोगों से बातचीत के दौरान यह बात भी सामने आए कि आइस बीटी तक पहुंचते-पहुंचते कई आधी जो गाड़ियां वह जाती है अधी जो ँटारी हो जाती है कही Bundesregierung है वही पर उतर जाते हैं ना कई जो-ahe पर लगाने चाहिए जहां से यात्री उतर रहें उनका भी जाइजा लेना चाहिए या फिर साथी साथ लोगों को पहले से ही टिकेट लेने से पहले इस चीज के बारे में उनका टेस्ट कराना चाहिए कि जस्ते की उस टाइमी टिकेट मिले जिस्ते की बाहरी राज्यों तक प झाल